Let's start Notepad introduction with file menu.
Hello viewers, आज हम डिस्कस करेंगे notepad के बारे में। तो सबसे पहले आपने सर्च बार के ऑप्शन पे notepad टाइप करना है। जैसे ही आप notepad टाइप करोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपके पास notepad शो हो रहा है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपके पास कुछ इस तरीके का इंटरफेस शो होगा। तो सबसे पहले notepad होता क्या है और इसका क्या यूज़ है। notepad एक ऐसा टेक्स्ट एडिटर है जिसकी हेल्प से आप यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट को और वेब पेजेस को क्रिएट कर सकते हो। टेक्स्ट एडिटर का मतलब आप सिंपली यहाँ पे टेक्स्ट को टाइप कर सकते हो, उसको एडिट कर सकते हो। एडिट का मतलब अगर आपने उसमें कुछ चेंजेस करने हैं, डिलीट करना है या उसकी स्पेलिंग को आपने चेंज करना है। और अगर आपने स्टाइलिंग का यूज़ करना है, स्टाइलिंग का मतलब आपने टेक्स्ट का फॉन्ट साइज और फॉन्ट स्टाइल को चेंज करना है, तो वो फैसिलिटीज़ हमें notepad प्रोवाइड करता है। अगर आपने अपने टेक्स्ट में कलर या बैकग्राउंड कलर का यूज़ करना है तो ऐसी फैसिलिटीज़ notepad हमें प्रोवाइड नहीं करता। इसीलिए notepad एक टेक्स्ट एडिटर है जो सिर्फ टेक्स्ट एडिटिंग और डॉक्यूमेंट क्रिएटिंग की फैसिलिटीज़ हमें प्रोवाइड करता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बार्स के बारे में डिस्कस करते हैं। लास्ट वीडियो में भी हमने डिस्कस किया था कि आपके पास डिफरेंट डिफरेंट बार्स कौन सी है, आप प्रीवियस वीडियो को चेक कर सकते हो। यहाँ पे भी मैं आपको जस्ट एक ओवरव्यू बताती हूँ। सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हो अनटाइटल्ड, ये हमारे पास है टाइटल बार। जो भी आप अपने डॉक्यूमेंट का नाम दोगे वो आपके पास टाइटल बार में शो होगा। नेक्स्ट आपके पास है फाइल, एडिट एंड व्यू, तो इनको हम बोलते हैं मेन्यूज। तो ये हमारे पास है मेन्यू बार। नेक्स्ट आपके पास है, यहाँ पे आप चेक कर सकते हो तीन बटन्स है। मिनिमाइज, फर्स्ट आपके पास है minimise, second one is maximise and third one is close button. In buttons का या इन कमांड्स का क्या यूज है वो भी मैंने आपको लास्ट वीडियो में बता दिया है, आप उस वीडियो को चेक कर सकते हो। नेक्स्ट आपके पास यहाँ पे जो वाइट एरिया है इसको हम बोलते हैं टेक्स्ट एरिया, जहाँ पे आप टेक्स्ट को टाइप करोगे ये हमारे पास है टेक्स्ट एरिया। और सबसे लास्ट में आपके पास है स्टेटस बार, जो आपके पेज का स्टेटस शो करती है कि आपके पास जितना भी आपने टेक्स्ट टाइप किया उसमें कितनी लाइंस हैं, कितने कॉलम्स हैं और कितने करेक्टर्स हैं। अभी मैंने टेक्स्ट टाइप किया तो आप यहाँ पे देख सकते हो एक लाइन है मेरे पास और उस टेक्स्ट में कितने कॉलम्स हैं, 6, और कितने करेक्टर्स हैं, 5। तो स्टेटस बार का काम क्या है, आपके डॉक्यूमेंट का स्टेटस शो करना कि आपके पास कितनी लाइंस और कितने करेक्टर्स हैं। नेक्स्ट आपके पास ऑप्शन है फाइल मेन्यू। फाइल मेन्यू में भी जितने भी ऑप्शंस आते हैं ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं प्रीवियस वीडियो में, फिर भी मैं आपको एक बार यहाँ पे इन ऑप्शंस का यूज बता देती हूँ। सबसे पहले Ctrl+N, ये आपके पास है न्यू टैब। फाइल मेन्यू के अंडर आता है न्यू टैब, जिसकी शॉर्टकट की है Ctrl+N। अगर आपने एक नया टैब या नया पेज ओपन करना है तो आप सिंपली Ctrl+N press कर सकते हो कीबोर्ड की हेल्प से, या सिंपली आप इस ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हो। जैसे ही मैं फाइल के ऑप्शन पे न्यू टैब पे क्लिक करूंगी तो आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास एक न्यू टैब ओपन हो चुका है। ये मेरे पास था प्रीवियस टैब और ये है मेरे पास न्यू टैब। नेक्स्ट आपके पास है फाइल मेन्यू में न्यू विंडो। अगर आपने न्यू विंडो ओपन करनी है जिसकी शॉर्टकट की है Ctrl+Shift+N, तो आप इस शॉर्टकट की का यूज कर सकते हो या सिंपली न्यू विंडो के ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हो। मैंने इस ऑप्शन पे क्लिक किया तो आप देख सकते हो ये मेरे पास सेकंड विंडो है और ये मेरे पास फर्स्ट विंडो है। जिस भी विंडो पे आपने काम करना है आप सिंपली उस विंडो पे क्लिक करोगे और यहाँ पे टाइप करोगे। अभी मैं इस विंडो को क्लोज करती हूँ। आपने यहाँ पे करना है don't save. Next आपके पास फाइल में ओपन, किसी एग्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट को अगर आपने ओपन करना है तो आपके पास शॉर्टकट की है Ctrl+O। Ctrl+O मैंने कीबोर्ड की हेल्प से प्रेस किया तो आप देख सकते हो आपके पास ओपन डायलॉग बॉक्स, इसको हम बोलते हैं डायलॉग बॉक्स, ये ओपन होगा। जो भी डॉक्यूमेंट आपको ओपन करना है आप सिंपली उस पर क्लिक करोगे और यहाँ पे ओपन कमांड पे क्लिक कर दोगे। नेक्स्ट आपके पास ऑप्शन है सेव एंड सेव एज, ये भी हम प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। आप इन ऑप्शंस को एक बार चेक कर लेना। सेव ऑल के लिए शॉर्टकट की है Ctrl+Alt+S। Save all का मतलब अनटाइटल्ड और अनटाइटल्ड, आपके पास दो टैब्स हैं, इन टैब्स को अगर आपने एक टाइम पे सेव करना है तो आप कहाँ पे जाओगे, सेव ऑल पे।
तो आप सिंपली सेव ऑल के ऑप्शन पे क्लिक करोगे। जहाँ पे भी आपने अपने डॉक्यूमेंट को सेव करना है आप उस लोकेशन को चूज करोगे और यहाँ पे फाइल नेम टाइप करोगे। नेक्स्ट आपके पास ऑप्शन है पेज सेटअप का। ये हम आगे डिस्कस करेंगे MS word में कि किस तरीके से आप पेज सेटअप ऑप्शन का यूज कर सकते हो। नेक्स्ट आपके पास है प्रिंट। अगर आपने अपने डॉक्यूमेंट को प्रिंट करना है तो आप सिंपली Ctrl+P press कर सकते हो कीबोर्ड की हेल्प से और अपने इस डॉक्यूमेंट को प्रिंट कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन है क्लोज टैब का। अगर आपने अपने करंट टैब को क्लोज करना है, ये आपके पास है टैब, फर्स्ट टैब है अनटाइटल्ड, सेकंड टैब है हमारे पास डॉक्यूमेंट। अगर आपने इन टैब्स को क्लोज करना है तो आप सिंपली फाइल मेन्यू पे जाके Ctrl+W, जिसकी शॉर्टकट की है, इसको प्रेस कर सकते हो। जैसे ही मैं Ctrl+W press करूंगी तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो हमारे पास डॉक्यूमेंट था, डॉक्यूमेंट टैब था, वो डिलीट हो चुका है। नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास है क्लोज विंडो, जिसकी शॉर्टकट की है Ctrl+Shift+W। इन शॉर्टकट कीज का यूज कर सकते हो कीबोर्ड से, या सिंपली क्लोज विंडो के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपकी जो विंडो है वो क्लोज हो जाएगी। नेक्स्ट आपके पास ऑप्शन है एग्जिट का। अगर आपने अपने notepad को एग्जिट करना है, क्लोज करना है, तो आप एग्जिट के ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपका notepad का जो प्रोग्राम है वो टोटली क्लोज हो जाएगा। तो ये था हमारे पास notepad. जितने भी ऑप्शंस हमने फाइल मेन्यू में डिस्कस किए, I hope आपको ये समझ आए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एडिट मेन्यू के बारे में। Till then, thank you so much.